तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप अपने दिमाग और बुद्धी को हजार गुना तेज कर सकते हैं। आज मैं आपको एक ऐसी जड़ी बूटी बताने जा रहे हूँ जिससे आप अपने देमाग और बुद्धी को हजार बुना तक तेज बना सकते हैं तो चलिए जान लेते हैं हमारी इस वीडियो में कौन सी है वो जड़ी बूटी हम बात कर रहे हैं माल कांगनी की माल कांगनी हर जगा किसी भी जड़ी बूटी वाले की दुकान पर असानी से मिल जाती है इनके बीजों में एक तेल होता है जो गाड़ा और पीले रंग का होता है साथ ही इस तेल का स्वाद भी कड़वा होता है ध्यान रहे कि अगर आप बज़ार से इसका तेल खरीदना चाते हैं तो अच्छी तरह जाच कर लें क्योंकि अधित्तर लोग इसका नकली तेल बेचते हैं वैसे अच्छा रहेगा कि आप बज़ार से इसके बीच ही खरीदे और खुद इसका तेल निकवाए एक अन्या बाद इसके बीच और तेल दोनों ही सम्मान रूप से गुड़ी होते हैं इसका हर बीच चने की अकार का होता है जिसमें 6 अन्या छोटे छोटे बीच भी पाए जाते हैं तो आईए अब मालकान्णी के फायदों के बारे में विस्तार से जान लेते हैं आईएरवेद इसे बुद्धी बढ़ाने वाली दवाई कहता है और यहीं इसके लिए सबसे अच्छा विशेशन भी माना जाता है इस तरह देखा जाए तो ये उन छात्रों के लिए किसी अम्रित से कम नहीं है जो पढ़ने में कमजोर होते हैं बुद्धी के साथ साथ ये यादश बढ़ाने में भी सायक होता है और अपने इस गुण के लिए ये विश्वर में प्रसित भी है अगर इसका प्रभाव बढ़ाना चाहते हैं तो आप इसमें शंक, पुश्पी, चूरण भी मिला सकते हो वे लोग जो सदाचिंता में खोई रहते हैं आगे बढ़ने से कत्राते हैं जिनके अंदर डर हैं उनके लिए भी औश्टी गजब का कार्य करती है साथ इसके एक खास बात ये है कि इसका परियोग पाच वर्ष के बच्चे से लेकर सौ वर्ष तक का कोई भी व्यक्ति कर सकता है इसमें व्यक्ति अपनी कही बात या कारे को भूल जाता है कुछ समय बात उसे बात याद आजाती है तो अगले ही कुछ समय बात वो फिर से उस बात को भूल जाता है किन्तो इस रोग से चुटकारा पाने के लिए इस ओश्टी का परियोग किया जा सकता है नमबर फाइव डिप्रेशन दूर करे डिप्रेशन या अफसात के लिए इसे रामबाड इलाज माना जाता है साथ ही ये भी कहा जाता है कि ये ततकाल पड़ी नाम देता है मनोरोग के अनेक चिकित सक भी इसी ओश्टी का परियोग करते है नमबर सिक्स इंद्रियों को मजबूती दे उपर बताये सभी लाबों के साथ ये हमारी सभी इंद्रियों जैसे कि नाक, कान, आक, इतियादी की शक्ती को बढ़ा कर हमारे शरीर को पूर्ण करता है खून को बना कर वैं उसे शुद करके ये शरीर की कारे शमता को बढ़ाता है नमबर सेवन तो चलिए जान लेते हैं इसके तेल को परियोग करने की विदी इसका तेल लेने के लिए आप दिन में एक बून से दो बून तक परियोग कर सकती हो क्योंकि तेल कड़वा होता है तो उसे सीधा लेने में आपको संकोच होगा तो इसके लिए आप तेल की बून्दों को चमच में लेकर चाटे और उपर से गर्मा गरम दूद पिलीजिए तो चलिए जानते हैं इसको पीने के बाद आपको क्या-क्या साबधानिया बरतनी चाहिए वे लोग जिने एनीमिया, थैलसीमिया, नव विवाहित, पीच में अलसर से पीडित, किटनी रोगों से ग्रस्त, मुँ में छाले वाले व्यक्ति, एक्जीमा, गर्वती, स्त्री ना तो इसके तेल का परियोग करें और ना ही इसके बेचों का तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जाना कि कैसे मालकंगनी आपके दिमाग और बुद्धी को तेज बनाती है अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक, शियर और कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजे और साथ ही दिये गए बेल आइकन को प्रेस कीजे ताकि आपको हमारी लेटिस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन डेली बिल सके थैंक्स ओर वाचिंग इस वीडियो तिल एंस्टे हल्दी एंस्टे बूतिफल वित में